हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल 1DayExamTarget पर। फ्रेंड्स, यहाँ पर हम देखेंगे हिंदी के बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि आपके UP TET, C TET, super TET सभी एग्जाम के लिए, कोई भी एग्जाम हो उसके लिए इक्वली इंपॉर्टेंट क्लास, ठीक है, कोई भी एग्जाम हो तो सभी के लिए इक्वली इंपॉर्टेंट एक क्लास होने वाली है। तो आप लोग शुरू से लास्ट तक वीडियो के साथ बने रहिएगा। और आपको बता दें, आपका एक टेलीग्राम है चैनल, मतलब जिसके लिंक हम आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे। साथ ही साथ यहाँ पर उसका नाम भी बताते हैं आपको, टेलीग्राम-1DayExamTarget नाम से, 1DayExamTarget, ठीक है। ये टेलीग्राम की लिंक भी हम आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे। और आप लोग वीडियो को एक बार फटाफट से लाइक और दोस्तों में शेयर कर दीजिए, जिससे कि सभी तक नोटिफिकेशन पहुंच जाए। नेटवर्क की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है। क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पर था, किस वर्ग का व्यंजन है? ओष्ठ है, तालव्य है, दंत्य है या ऊष्म है? तो विकल्प यहाँ पर हमारा सी सही हो जाता है, दंत्य है, ऑप्शन सी। था दंत्य वर्ग का व्यंजन है। उच्चारण स्थान के आधार पर जो वर्ग के व्यंजन होते हैं, जैसे कंठ में आप देखेंगे, कंठ में आपका का, खा, ग, घ, अंग आ जाता है, कंठ से होता है। तालव्य तालु से च, छ, ज, झ, इ, च वर्ग, फिर या और श आता है। मूर्धन्य से ट, ठ, ड, ढ, अड़ा आता है। दंत्य त, थ, द, ध आता है, ठीक है। और दंत्योष्ठ से यानी कि निचले ओठ और ऊपर के दांतों से व और फा, ये पूछा जाता है खूब। अगले क्वेश्चन पर चलेंगे, नेक्स्ट है, ये सारे पूछे गए हैं जो मैंने आपको बताए। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, पन्नग का समानार्थी शब्द क्या है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पन्नग का समानार्थी शब्द आपको बताना है। विकल्प यहाँ पर हमारा कौन सा सही होगा? ऑप्शन ए सही हो जाता है, उरग। पन्नग का समानार्थी उरग होता है। इसके और पर्यायवाची कौन है? अहि है, सर्प है, भुजंग है, विषधर है, ब्याल है, नाग है, सांप है, फणिधर है, सरीसृप है, ये सभी है। केसरी का पर्यायवाची सिंह है, पिनाक का पर्यायवाची धनुष है और पिक का पर्यायवाची कोयल है। आपको इतना मैंने यहाँ पर डिटेल में बता दिया। तो एक के साथ आपके कई क्वेश्चन तैयार हो रहे हैं, आराम से ध्यान से पढ़ते रहिए और वीडियो के साथ बने रहिएगा। अगला क्वेश्चन आप सभी के लिए है। क्वेश्चन है, जब मैं था तब हरि नहीं, अब हरि है मैं ना, सब सब अंधियारा मिट गया जब दीपक देखा मैं। उपरोक्त दोहे में अंधियारा और दीपक किसके प्रतीक है? अंधियारा और दीपक किसके प्रतीक हैं?
ऑप्शन यहाँ पर हमारा कौन सा सही होगा? ऑप्शन सी, अज्ञान और ज्ञान के प्रतीक हैं। इस दोहे में कवि ने अंधियारा और दीपक के प्रतीक के रूप में ज्ञान और अज्ञान की बात की है। अज्ञान और ज्ञान की बात की है। अंधियारा अज्ञानता से संबंधित है, अज्ञानता से रिलेट करके बता रहे हैं, और दीपक ज्ञान से संबंध स्थापित करके ये बता रहे हैं। ठीक है, चलिए आते हैं हम अगले क्वेश्चन पर। नेक्स्ट है, यामा किसकी रचना है? यामा किसकी रचना है? विकल्प यहाँ पर हमारा बी सही हो जाता है, महादेवी वर्मा की रचना है। इसी तरीके के क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। यामा छायावाद की प्रमुख कवित्री, कवित्री कैसे लिखा जाता है ये भी देख लीजिए, क्वेश्चन पूछा जाता है, कवियित्री। तो ये महादेवी वर्मा का काव्य संग्रह है। विधा कौन सी है? ये काव्य संग्रह है, काव्य संग्रह है। इसके जो इनके और काव्य संग्रह है उसमें है निहार, क्या नाम है? निहार, रश्मि, नीरजा, सांध्य गीत, सांध्य गीत, दीपशिखा, सप्तपर्णा, सप्तपर्णा। आपको नया नाम मिला होगा, नोट कर लीजिएगा। और एक इंपॉर्टेंट फैक्ट इन्हीं से रिलेटेड है, काव्य जो ये है महादेवी वर्मा का यामा, ये काव्य संग्रह, इसी पर 1982 में महादेवी वर्मा को भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार से नवाजा गया था। और एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इससे रिलेटेड, आधुनिक युग की मीरा किसे कहा जाता है? महादेवी वर्मा को। महादेवी वर्मा को आधुनिक युग की मीरा कहा जाता है। ठीक है, और इन्हें बौद्ध धर्म से प्रभावित रहस्यवादी कवित्री के रूप में स्वीकार किया जाता है। अगले क्वेश्चन पर आएंगे। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन, जो शब्दांश किसी शब्द के अंत में जुड़कर नया शब्द बनाते हैं उसे हम क्या कहते हैं? जो शब्दांश किसी शब्द के अंत में जुड़कर नया शब्द बनाते हैं उसे हम क्या कहते हैं? समास, संधि, प्रत्यय या उपसर्ग। ऑप्शन सी सही हो जाता है, प्रत्यय कहते हैं। तो जो शब्दांश किसी शब्द के अंत में जुड़कर नया शब्द बनाते हैं उन्हें हम प्रत्यय कहते हैं। उपसर्ग किसे कहते हैं? उस शब्दांश या अव्यय को कहते हैं जो किसी शब्द के पहले आकर के, पहले आकर के उसका विशेष अर्थ प्रकट करते हैं तो उसे हम उपसर्ग कहते हैं। समास किसे कहते हैं? दो या दो से अधिक शब्दों, शब्द या आप पद कह सकते हैं कि दो या दो से अधिक शब्दों या पदों का परस्पर संबंध बताने वाले शब्दों या प्रत्ययों का लोप होने पर उन दो या दो से अधिक शब्दों से एक जो स्वतंत्र शब्द बनता है, उस शब्द को हम सामासिक शब्द कहते हैं। और उन दो या दो से अधिक शब्दों का जो संयोग होता है, जो संयोग से बन जाता है, उसे हम कहते हैं समास कहते हैं। और जो दोनों पद मिलते हैं वो सामासिक पद होते हैं। क्लियर हो गया? अच्छा, यहाँ पर संधि भी बच रहा है, तो संधि किसे कहते हैं? दो वर्णों के मेल से, दो वर्णों के मेल से उत्पन्न जो विकार होता है उसे हम कहते हैं संधि। ठीक है, जो दो अक्षर हैं उनके पास आने के कारण उनके संयोग से जो विकार उत्पन्न होता है उसे हम क्या कहते हैं? संधि, जो पास पास के होते हैं ना। अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन है, स्थिति में परिवर्तन न होने के भाव को व्यक्त करने वाली सही कहावत कौन सी है? ऑप्शन यहीं पर डी सही हो जाता है। यहाँ पर वही ढाक के तीन पात। स्थिति में परिवर्तन न होने के भाव को व्यक्त करने वाली जो कहावत है वही ढाक के तीन पात। ठीक है, और ये देखिए, जस दूल्हा तस बनी बराता, जस दूल्हा तस बनी बराता, इसका मतलब होता है कि जो नेतृत्व करता है, नेतृत्वकर्ता के स्वभाव के अनुसरण करता होते हैं। ठीक है, अच्छा, ना सुख में मोटे ना दुख में पतले, इसका मतलब है सभी परिस्थितियों में समान रहना, एक समान रहना। इन सभी के अर्थ मैंने बता दिए। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, क्रिया से बनने वाली भाववाचक संज्ञा आपको बतानी है। क्रिया से बनने वाली भाववाचक संज्ञा क्या है? थकावट, बुराई, आलस्य या बुढ़ापा। ऑप्शन यहाँ पर हमारा ए सही हो जाता है, थकावट, ऑप्शन ए। तो थकावट क्रिया से बनने वाली भाववाचक संज्ञा है, जिसमें क्रिया क्या है? थकना है। जिसमें थकना क्या है? ये यहाँ पर क्रिया है। तो इस थकना से जो भाववाचक संज्ञा बनी वो थकावट हो गई। बुढ़ापा ये जातिवाचक संज्ञा है। बुराई और आलस्य ये भी भाववाचक संज्ञा है, लेकिन यहाँ पर एक पॉइंट है कि इनका निर्माण क्रिया से नहीं होता है, लेकिन थकावट का निर्माण थकना क्रिया से हुआ है, इसीलिए ऑप्शन यहाँ पर आपका ए सही हो जाएगा। है तो दोनों बुराई और आलस्य भी भाववाचक संज्ञा, लेकिन ये क्रिया से यहाँ पर पूछा जा रहा है क्वेश्चन, तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग आपका ऑप्शन ए सही हो जाता है। अगले क्वेश्चन पर आते हैं, नेक्स्ट है क्वेश्चन है, अनुरूप समस्त पद में कौन सा समास है? अनुरूप समस्त पद में कौन सा समास है आपसे पूछा जा रहा है। तत्पुरुष, कर्मधारय, अव्ययी भाव या बहुव्रीहि समास। ऑप्शन यहाँ पर हमारा सी सही हो जाता है, अव्ययी भाव समास। अनुरूप शब्द के समस्त पद में अव्ययी भाव समास है। अनुरूप शब्द में अनु एक अव्यय है, अनु एक अव्यय है, जिसमें पूर्व पद की प्रधानता हो, किस पद की पूर्व पद की प्रधानता हो और सामासिक या समस्त पद अव्यय हो जाए, वहाँ पर अव्ययी भाव समास होता है। तत्पुरुष समास, इसमें अंतिम पद प्रधान होता है और इस पद में साधारणतया प्रथम प्रथम पद जो होता है विशेषण होता है और दूसरा पद विशेष्य होता है। इसी कारण इस समास में उसकी प्रधानता रहती है। माखन चोर, माखन को चुराने वाला। अब कर्मधारय की हम बात करेंगे तो जिस समास का प्रथम पद विशेषण और द्वितीय पद विशेष अथवा संज्ञा हो, उसे हम कर्मधारय समास कहते हैं। महाकवि महाकवि महान है जो कवि। बहुव्रीहि समास, इस समास में दोनों में से कोई भी पद प्रधान नहीं होता है। इसमें क्या होता है, दोनों शब्द मिल करके एक नया अर्थ प्रकट करते हैं। जैसे पीताम्बर, पीला है अंबर, या पीले वस्त्र हैं जिसके, पीला है अंबर जिसका, यानी कि किसका है, विष्णु जी का। तो इसी तरीके से इसका एक नया ही अर्थ निकलता है। आगे आते हैं अगले क्वेश्चन पर। कौन सा शब्द भ्रमर का पर्यायवाची नहीं है? पूछा जा रहा है कि कौन सा ऐसा शब्द है जो भ्रमर का पर्यायवाची नहीं है। ऑप्शन यहाँ पर हमारा कौन सा सही होगा? ऑप्शन यहाँ पर डी सही हो जाता है हमारा, प्रभाकर। प्रभाकर शब्द भ्रमर का पर्यायवाची नहीं है। भ्रमर का जो पर्यायवाची शब्द है वो मधुकर है, अली है, मधुप है, षटपद है, भृंग है, भौरा है, मधुराज है, मधुमक्षा है, ये सभी हैं। प्रभाकर किसका पर्यायवाची है? प्रभाकर सूर्य का पर्यायवाची। दिनकर, दिवाकर, भानु, भास्कर, प्रभाकर, ये सभी। रवि भी है, भानु, सविता, पतंग, आदित्य, ये सभी सूर्य के पर्यायवाची हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आएंगे। ऋतुजा का सही विलोम ऑप्शन कौन सा सही होगा? टेढ़ापन, वक्रता, बांकापन, तिरछापन। ऋतुजा का विलोम ऑप्शन आपका बी सही हो जाता है, वक्रता है। ऋतुजा का विलोम ऑप्शन बी सही होता है, वक्रता है। टेढ़ापन का विलोम क्या होता है? सीधापन होता है। और ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। ऋजुता, ऋजुता, ऋजुरेखा बोली जाती है ना, ऋजुरेखा जो सीधी चली चलती है। अगला क्वेश्चन है, जो पसीने से उत्पन्न हो उसके लिए एक उपयुक्त शब्द आपको बताना है। जो पसीने से उत्पन्न हो उसके लिए एक उपयुक्त शब्द आपको बताना है। विकल्प यहाँ पर कौन सा सही होगा? स्वयंभू, जरायुज, स्वेदज, अंडज। ऑप्शन सी, ज उत्पन्न होने वाला, उत्पन्न हो रहा है जो। स्वेदज, स्वेद मतलब पसीना, पसीने से उत्पन्न होने वाला स्वेदज। अब यहाँ पर देखिए, अंडज जिसका जन्म किससे हुआ हो? अंडे से हुआ हो।
जरायुज गर्भाशय से उत्पन्न होने वाला, उसे हम कहते हैं जरायुज। अच्छा, आपको यहाँ पर बताएं जरायु मतलब क्या होता है? शुद्ध हिंदी की लैंग्वेज है, शुद्ध हिंदी की लैंग्वेज खेड़ी बोलते हैं, जो नाल के समान की संरचना होती है, प्लेसेंटा से जुड़ी हुई होती है। तो ये, या आप कह सकते हैं गर्भाशय से उत्पन्न होने वाला, यानी कि जो पेट में पल रहा उससे उत्पन्न होने वाला, माँ के गर्भ से, यानी कि आप कह सकते हैं बच्चा जो होता है पैदा, अंडे में अंडा होता है फिर बाद में बच्चा बनता है। तो जरायु का मतलब यही होता है शुद्ध हिंदी। स्वयंभू जिसका जन्म जो अपने आप से उत्पन्न हुआ हो, स्वयंभू का मतलब स्वयं से, जो अपने आप से उत्पन्न हुआ हो। तो यहाँ पे उम्मीद है कि सारी चीजें क्लियर हो चुकी हैं। बहुत बढ़िया, अगले क्वेश्चन पर आते हैं। तो एक बार जितने भी स्टूडेंट वीडियो को देख रहे हैं फटाफट से वीडियो को करेंगे लाइक और अपने दोस्तों में लिंक को शेयर कर देंगे, जिससे कि सभी स्टूडेंट तक वीडियो पहुंच सके। क्वेश्चन है, साखी का मूल तत्सम शब्द क्या है? साखी का मूल तत्सम शब्द क्या है? शिक्षा, साक्षी, सखी या इनमें से कोई नहीं। ऑप्शन यहाँ पर हमारा बी सही हो जाता है, साक्षी। साखी का मूल तत्सम शब्द साक्षी होता है। अगला क्वेश्चन, हिंदी का कौन सा प्रेमाख्यानक कवि एक आंख का काना था? ईश्वरदास, शेख, शेख नवी, कुतुबन, जायसी। ऑप्शन डी हमारा सही होता है, जायसी। हिंदी साहित्य के प्रेम मार्गी शाखा के, जिसे आप सूफी भी कह सकते हैं, तो प्रेम मार्गी या सूफी शाखा के प्रमुख प्रेमाख्यानक कवि जायसी एक आंख से अंधे थे। जायसी प्रसिद्ध सूफी शेख मोहिन, मोइनुद्दीन के शिष्य थे और शेर शाह के समकालीन कवि थे और अमेठी के जायस नामक स्थान पर रहते थे। तो नाम से ही लोग रख लेते, जैसे इंदौरी, राहत इंदौरी, इंदौर के थे इंदौरी, ऐसे नाम रख लिया जाता है। तो इनकी जो रचनाएं हैं, जो जायसी के ग्रंथ बहुत फेमस हैं और एक्सीलेंट। पद्मावत, <clears throat> पद्मावत है, पद्मावत नोट कर लीजिए, पूछा जाता है खूब। पद्मावत, अखरावट, आखिरी कलाम, आखिरी कलाम, चित्ररेखा, चित्ररेखा है, ध्यान दीजिएगा, लेखा नहीं है, चित्ररेखा, कहरानामा, कहरा नामा और मसला नामा, कन्हावत, ये सभी मलिक मोहम्मद जायसी के ग्रंथ हैं। नोट कर लीजिएगा, बहुत सर्च करके मैंने लिखा है, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए, और ये ईश्वरदास की एक आपको बता देते हैं सत्यवती, जो फेमस है वही बताते चलते हैं। शेख नबी की ज्ञानदीप है और कुतुबन की फेमस है मृगावती। तो जो जो रचनाएं फेमस थी वो मैंने आपको तीनों बता दी, ठीक है। आपको ये क्लास कैसी लग रही है ज़रूर बताइएगा। उम्मीद तो यही है कि अच्छी लग रही होगी, क्योंकि हम बिल्कुल भी एक, एक भी पॉइंट लापरवाही नहीं करते, हमेशा खोज करके अच्छी चीज़ें आप तक पहुंचाने की कोशिश करते हैं, उसे टाइप करते हैं, सर्च करते हैं और उससे रिलेटेड जितने भी पॉइंट होते हैं वो सब हम एक ही वीडियो में कवर करने की पूरी कोशिश करते हैं, एक ही क्वेश्चन में। एक वीडियो तो बहुत बड़ी बात है, एक ही क्वेश्चन में सोचते हैं वो सारी चीज़ें कवर हो जाएं और घोच पोच भी ना हो, आपके दिमाग पर, माइंड पर बर्डन भी ना पड़े। तो चलिए आगे आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। <clears throat> क्वेश्चन है, कवि शब्द में कौन सी संज्ञा है? कवि शब्द में कौन सी संज्ञा है? व्यक्तिवाचक, जातिवाचक, द्रव्यवाचक या भाववाचक? ऑप्शन यहाँ पर हमारा बी सही हो जाता है, जातिवाचक। कवि शब्द जातिवाचक संज्ञा है। जिन संज्ञाओं से एक ही प्रकार की वस्तुओं अथवा व्यक्तियों का बोध हो, एक ही प्रकार की व्यक्तियों अथवा वस्तुओं का बोध हो, उन्हें हम कहते हैं जातिवाचक संज्ञा। जैसे मनुष्य, घर, पहाड़, नदी। व्यक्तिवाचक संज्ञा, व्यक्तिवाचक संज्ञा में जिन शब्दों से किसी एक वस्तु या व्यक्ति का बोध होता है उसे हम व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। राम, गंगा, काशी, हिमालय, रामचरितमानस, ये पूछा गया है। हिमालय, रामचरितमानस, काशी, गंगा, ये सभी एग्जाम में पूछे गए हैं। रामचरितमानस पूछा गया है, ठीक है। कंफ्यूज नहीं होना, इसलिए हम एग्जाम्पल बताते चल रहे हैं। भाववाचक संज्ञा आप लोग डेफिनेशन तो जानते होंगे, लेकिन एग्जाम्पल इसका पूछा जाता है। जिस संज्ञा से, जिस संज्ञा शब्द से व्यक्ति या वस्तु के गुण, धर्म, दशा अथवा व्यापार का बोध होता है उसे हम भाववाचक संज्ञा कहते हैं। लंबाई, गुण का पता चल रहा है, बुढ़ापा, दशा, नम्रता, मिठास, ये सभी। द्रव्यवाचक संज्ञा, जिस संज्ञा से नाप तौल वाली वस्तु का बोध होता है उसे हम द्रव्यवाचक संज्ञा कहते हैं। क्लियर है? चलिए अगले क्वेश्चन पर चलेंगे। नेक्स्ट हम नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, सस्वर वाचन का मुख्य उद्देश्य क्या है? सस्वर वाचन क्यों कराया जाता है? पढ़ाने के बाद ये कहा जाता है कि आप सस्वर वाचन करिए, पाठ को अच्छे तरीके से पढ़ लीजिए। ऑप्शन यहाँ पर हमारा बी सही हो जाता है। सस्वर वाचन का मुख्य उद्देश्य है ऑप्शन बी, बच्चों की पढ़ने संबंधी झिझक को समाप्त करना है।
सस्वर वाचन के द्वारा बच्चों को शब्दों का सही ज्ञान होता है और उच्चारण संबंधी सभी प्रकार की समस्याओं का समाधान शिक्षक करता है। सस्वर पाठन से बच्चों में बोलने की शैली का विकास होता है, जो बोलने की शैली होती है उसका विकास होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आएंगे, हमारा अगला क्वेश्चन, हिंदी भाषा सीखने में पाठ्य पुस्तक क्या काम करती है? साध्य है, साधन है, एकमात्र संसाधन है या इनमें से कोई नहीं है? हिंदी भाषा सीखने में पाठ्य पुस्तक एक साधन की तरह काम करती है। ऑप्शन बी सही होता है, साधन की तरह काम करती है। छात्रों को सबसे पहले भाषा में शब्दों का ज्ञान कराया जाता है। किसका? शब्दों का ज्ञान कराया जाता है। शब्दों का ज्ञान कराने के लिए बच्चों को पुस्तक की आवश्यकता पड़ती है और प्रत्येक स्तर पर बच्चों को उनकी पाठ्य पुस्तकों के अनुरूप हिंदी भाषा का ज्ञान दिया जाता है। पुस्तक एक विद्यार्थी के जीवन में बहुत ही महत्वपूर्ण वस्तु है जिसका प्रयोग वो अपने संपूर्ण छात्र जीवन में करता है। अगला क्वेश्चन है, भाषा शिक्षण का आदर्श वातावरण क्या है? भाषा शिक्षण का आदर्श वातावरण, ऑप्शन यहाँ पर हमारा कौन सा सही होगा? ऑप्शन ए, विद्यार्थियों की अभिव्यक्ति की पूरी आज़ादी होनी चाहिए। आदर्श वातावरण विद्यार्थियों के लिए अभिव्यक्ति की पूरी आज़ादी प्रदान करता है। छात्र जिस भाषा को सीखता है वह उसी भाषा के माध्यम से अपनी अभिव्यक्ति भी करता है। विद्यार्थियों को कक्षा में अपनी अभिव्यक्ति की आज़ादी होनी चाहिए जिससे कि कक्षा का माहौल आदर्श होता है। ठीक है, हमारा अगला क्वेश्चन है, वह लेख जिसमें किसी मुद्दे के प्रति समाचार पत्र अपनी राय प्रकट करते हैं, वह लेख जिसमें किसी मुद्दे के प्रति समाचार पत्र अपनी राय, समाचार पत्र की, यहाँ पर होगा समाचार पत्र की अपनी राय प्रकट होती है, उसे हम क्या कहते हैं? आलेख या विशेष रिपोर्ट, संपादकीय, उल्टा पिरामिड। ऑप्शन सी संपादकीय होता है। वह लेख जिसमें किसी मुद्दे के प्रति समाचार पत्र की अपनी राय प्रकट होती है उसे हम संपादकीय कहते हैं। उसमें राय ही प्रकट की जाती है। आप लोग देखते होंगे न्यूज़पेपर में पूरा एक पेज। क्वेश्चन है, जहां जहां शब्द व्याकरण की दृष्टि से क्या है? जहां जहां जो शब्द है ये, ये व्याकरण की दृष्टि से क्या है? ऑप्शन यहाँ पर सी सही हो जाता है, पुनरुक्त शब्द युग्म है। इसके और उदाहरण में जैसे पूछा जाता है कहाँ कहाँ, अभी अभी, कभी कभी, जैसे जैसे, ये सभी हैं। भिन्नार्थी <clears throat> जो भिन्नार्थी शब्द युग्म होता है उसका अर्थ ऐसे शब्द जो एक दूसरे से भिन्न होते हैं। विपरीत, जो विपरीतार्थक शब्द युग्म होते हैं उसका मतलब होता है ऐसे शब्द जो एक दूसरे के विपरीत हों, विलोम हो, उल्टा हो। एकार्थी शब्द युग्म का अर्थ है ऐसे शब्द जो एक दूसरे के समान हैं। क्लियर हो गया? कोई कंफ्यूजन किसी भी वर्ड में? उम्मीद है कि नहीं है।
अगला है, किसी वस्तु को दूसरे देश से अपने देश में क्रय कर लाने की क्रिया क्या कहलाती? आयात, निर्यात, प्रेषण या वाहन। ऑप्शन यहाँ पर हमारा ए सही हो जाता है, आयात। किसी वस्तु को दूसरे देश से अपने देश में क्रय कर लाने की क्रिया को हम आयात कहते हैं, जबकि किसी वस्तु को अपने देश से दूसरे देश में बेचने की क्रिया को निर्यात कहते हैं। किसी वस्तु या पत्र को कहीं भेजने की प्रक्रिया को हम प्रेषण कहते हैं, वाहन जिससे कि हम आते जाते सामान को ढोया जाता है। नेक्स्ट है, वह तोड़ती पत्थर देखा मैंने उसे इलाहाबाद के पथ पर, उपरोक्त पंक्तियाँ किसकी हैं? ये वह तोड़ती पत्थर ये बहुत ही फेमस कविता है। ऑप्शन यहाँ पर सी सही हो जाता है, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की ये कविता है, ये उनकी पंक्तियाँ हैं। ये छायावादी कवि हैं, ध्यान रखिएगा, पूछा जाता है कि निम्न में से छायावादी कवि कौन से नहीं हैं, तो जब जानते रहेंगे छायावादी कौन है तभी तो बता पाएंगे। ठीक है, आगे चलते हैं, नेक्स्ट है, सोहत ओढ़े पीठ पट श्याम सलोने गात, मनो नीलमणि शैल पर आतप पर्यो प्रभात। प्रस्तुत पंक्तियों में कौन सा अलंकार है? आपको बताना है अलंकार इसमें कौन सा है। ऑप्शन डी सही हो जाता है, उत्प्रेक्षा अलंकार। सोहत ओढ़े पीठ पट, सोहत ओढ़े पीत पट श्याम सलोने गात, मनो नीलमणि शैल पर आतप पर्यो प्रभात। इसमें उत्प्रेक्षा अलंकार है। मनो। उपमा अलंकार, जहां पर समानता, उपमा का मतलब होता है समान, समता, तुलना या बराबरी की जाती है, वहां पर उपमा होता है। रूपक अलंकार, रूपक अलंकार में उपमेय या उपमान का आरोप या उपमान और उपमेय का अभेद ही रूपक अलंकार है। अनुप्रास अलंकार, वर्णों की आवृत्ति को अनुप्रास अलंकार कहते हैं। आवृत्ति का मतलब किसी वर्ण का एक से अधिक बार आ जाना, वहाँ पर अनुप्रास अलंकार होता है। बहुत ही आसान होता है, आप लोग पहचान जाते हैं। अगला हमारा क्वेश्चन है, गीता मंद मंद मुस्कुरा रही थी, इस वाक्य में वाक्य ये इस वाक्य में व्याकरण की दृष्टि से क्या है? ऑप्शन यहाँ पर हमारा बी सही हो जाता है, क्रिया विशेषण। मंद मंद, ये मंद मंद पूछा जा रहा है, मंद मंद शब्द युग में किसी क्रिया की विशेषता बताता है। कैसे मुस्कुरा रही है? मंद मंद, धीरे धीरे, तो यह क्रिया विशेषण हुआ। क्रिया मुस्कुराना और कैसे? मंद मंद, तो इस क्रिया की विशेषता बताया तो ये क्रिया विशेषण हो गया। जो शब्द क्रिया की विशेषता बताएं उसे हम क्रिया विशेषण कहते हैं। संज्ञा किसे कहते हैं? संज्ञा उस विकारी शब्द को कहते हैं जिसमें किसी विशेष वस्तु, भाव और जीव का नाम पता चलता है। सर्वनाम, सर्वनाम जो संज्ञा के बदले आते हैं। विशेषण जो संज्ञा सर्वनाम की विशेषता बताते हैं।
अगला क्वेश्चन है, ज्ञानपीठ पुरस्कार किस क्षेत्र में श्रेष्ठ कार्य करने पर दिया जाता है? समाज सेवा, सिनेमा, विज्ञान या साहित्य? ऑप्शन आपका यहाँ पर डी सही हो जाता है, साहित्य। ऑप्शन डी सही हो जाता है, साहित्य। ज्ञानपीठ पुरस्कार भारतीय भाषाओं में श्रेष्ठ साहित्य सृजन पर दिया जाता है। ज्ञानपीठ पुरस्कार भारत में साहित्य के लिए दिया जाने वाला सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार है और ज्ञानपीठ पुरस्कार का प्रारंभ उन्नीस में किया गया और सन उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी के बाद ज्ञानपीठ पुरस्कार लेखक के समग्र साहित्यिक योगदान पर दिया जाने लगा। ठीक है, अगला है, निम्नांकित में से कौन सी भारोपीय परिवार की भाषा नहीं है? भारोपीय परिवार की भाषा कौन सी नहीं है? ऑप्शन यहाँ पर हमारा सही हो जाता है ऑप्शन सी, तमिल। तमिल भारतीय सॉरी भारोपीय परिवार की भाषा नहीं है, बल्कि यह है द्रविड़ परिवार की भाषा है। किस परिवार की है? द्रविड़ परिवार की भाषा है, जबकि हिंदी, मराठी और गुजराती ये तीनों भारोपीय परिवार की भाषा है। किस परिवार की? भारोपीय परिवार। फ्रेंड्स, यहाँ पर आज की क्लास हो जाती कंप्लीट और सभी क्वेश्चन का एक बार करेंगे जल्दी से सुपरफास्ट रिवीजन। क्वेश्चन है था किस वर्ग का व्यंजन है? तो विकल्प यहाँ पर हमारा सी सही हो जाता है, दंत्य है। अगला क्वेश्चन है, पन्नग का समानार्थी शब्द क्या है? ऑप्शन ए सही होता है, उरग है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन, जब मैं था तब हरि नहीं, अब हरि है मैं नाय, सब अधियारा मिट गया जब दीपक देखा माए। इसमें अधियारा और दीपक किसके प्रतीक है? ऑप्शन सी सही हो जाता है, ज्ञान और अज्ञान के प्रतीक है। यामा किसकी रचना है? यामा ऑप्शन बी सही हो जाता है, महादेवी वर्मा की रचना है। नेक्स्ट है, जो शब्दांश किसी शब्द के अंत में जुड़कर नया शब्द बनाते हैं उसे क्या कहते हैं? विकल्प यहाँ पर सी सही हो जाता है, प्रत्यय कहते हैं। स्थिति में परिवर्तन न होने के भाव को व्यक्त करने वाली सही कहावत क्या है? ऑप्शन डी, वही ढाक के तीन पात। क्रिया से बनने वाली भाववाचक संज्ञा कौन सी है? ऑप्शन ए, थकावट। हमारा अगला क्वेश्चन है, अनुरूप समस्त पद में कौन सा समास है? ऑप्शन सी, अव्ययी भाव समास। कौन सा शब्द भ्रमर का पर्यायवाची नहीं है? ऑप्शन डी, प्रभाकर, सूर्य का है। ऋजुता का सही विलोम? ऑप्शन बी, वक्रता। जो पसीने से उत्पन्न हो उसके लिए एक उपयुक्त शब्द बताना है आपको। ऑप्शन सी, स्वेदज।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, साखी का मूल तत्सम क्या है? ऑप्शन बी, साक्षी। हिंदी का कौन सा प्रेमाख्यान कवि एक आंख से अंधा था? ऑप्शन डी, जायसी। कवि शब्द में कौन सी संज्ञा है? ऑप्शन बी, जातिवाचक संज्ञा। सस्वर वाचन का मुख्य उद्देश्य क्या है? ऑप्शन बी, बच्चों की पढ़ने संबंधी झिझक को समाप्त करना। हिंदी भाषा सीखने में पाठ्य पुस्तक क्या है? ऑप्शन बी, एक साधन की तरह काम करती है। भाषा शिक्षण का आदर्श वातावरण ऑप्शन ए, विद्यार्थियों को अभिव्यक्ति की पूरी आज़ादी प्रदान करती है। वह लेख जिसमें किसी मुद्दे के प्रति समाचार पत्र अपनी राय प्रकट करते हैं, समाचार पत्र की अपनी राय प्रकट होती है, उसे हम कहते हैं ऑप्शन सी, संपादकीय। जहां जहां शब्द व्याकरण की दृष्टि से क्या है? ऑप्शन सी, पुनरुक्त शब्द युग्म। किसी वस्तु को दूसरे देश से अपने देश में क्रय कर लाने की क्रिया क्या कहलाती है? ऑप्शन ए, आयात। वह तोड़ती पत्थर देखा मैंने उसे इलाहाबाद के पथ पर, उपरोक्त पंक्तियां किसकी हैं? Option A Sumitra Nandan, sorry Suryakant Tripathi Nirala की हैं। ठीक है, चलिए। सोहत ओढ़े पीठ पट, सोहत ओढ़े पीत पट, श्याम सलोने गात, मनो नीलमण शैल पर आतप पर्यो प्रभात। इसमें कौन सा अलंकार है? मानो मानव जन जानो, ये सारी चीजें ऑप्शन आपका डी सही हो जाता है, उत्प्रेक्षा। क्वेश्चन है, गीता मंद मंद मुस्कुरा रही, इस वाक्य में व्याकरण की दृष्टि से ये पूछा जाना था मंद मंद क्या है। ऑप्शन बी सही हो जाता है, क्रिया विशेषण है। ज्ञानपीठ पुरस्कार किस क्षेत्र में श्रेष्ठ कार्य करने पर दिया जाता है? ऑप्शन डी, साहित्य। क्वेश्चन है, निम्नांकित में से कौन सी भारोपीय परिवार की भाषा नहीं है? ऑप्शन यहाँ पर हमारा सी सही हो जाता है, तमिल। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हिंदी के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं और साथ साथ में इसका हम लोगों ने सुपरफास्ट रिवीजन भी कर लिया। चलते हैं आज के सवाल की तरफ। आज का सवाल आप सभी के लिए, हमारा आज का सवाल है, यामा किसकी रचना है? भवानी। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आज का सवाल है, यामा किसकी रचना है? भवानी प्रसाद मिश्र, महादेवी वर्मा अज्ञेय या मुक्तिबोध? आप लोग जो भी इसके रचनाकार हैं, जिसने भी इन, इसकी रचना की है, जिन्होंने भी, तो आप लोग उनके बारे में डिटेल में बताएंगे, अच्छे तरीके से बताएंगे, जिससे कि मुझे भी पता चले। उस कम से कम उस क्वेश्चन से आपके चार पांच क्वेश्चन और एक्स्ट्रा तैयार होने चाहिए। तो फ्रेंड्स, क्लास कैसे लगी ज़रूर बताइएगा और जाते जाते वीडियो को लाइक और दोस्तों में शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। और चैनल पर नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और आपका एक न्यू चैनल है Munmun Vlogs, जिसके लिंक हम आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे। आप लोग चैनल को देखिएगा, अच्छा लगे तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वहाँ पर हम आपको कुछ ना कुछ एक्टिविटी करते हुए मिल जाएंगे। तो चलिए इसी के साथ ही मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप लोग अपना ख्याल रखिएगा। Good bye and take care. Thank you so much. Love you all. Bye bye and take care. जय हिंद।